उसने ठीकी तो कहा है तुझे एक सहारे की जरूरत है कब तक ऐसी जिन्दकी गुजारती रहेगी जिसकी कोई मन्जिल नहीं मुझे डर लगता है मन्जिल की तलाश में कहीं गलत रास्ते परना चली जाओ तेरे साथ जो गलत होना था सो हो गया अब सब अच्छा होगा मुझे भरोसा नहीं है करना पड़ेगा भरोसा थे जुन्द तुम्हें उसके बारे में सोचना होगा जानती हो वो एक अच्छा लड़का है आजकल दुनिया इतनी मतलबी बन गई है अच्छे लोग मिलते ही कहां और सबसे अच्छी बात तो ये है कि वो तेरे बारे में सब कुछ जानते हुए भी तुछ से प्यार करता है लेकिन खुश फिर आया नाय तुम ठीक कह रही हो मैं उसे शादी कर लूँगे इतना कुछ हो गया पर तुम ने मुझे बताया तक नहीं क्या बरदा रोही अपनी परिशानिय में इतना उलज गया था कि दिमाग से निकल गया कि तुमसे बाते शेयर करूँ मैं समझ सकती हूँ पर जो कुछ भी हुआ उसे एक पुरा खाप समझ कर भूल जाओ और ये सोचो कि अब आगे क्या करोगे मैं रोही नहीं मेरे देल दुमाग पर उन बातों का इतना असर हुआ है खुछ समझ में नहीं आता क्या करूँ मैंने अबू से लो अबू आ गए अबू मैंने मुझे सब पता है तहा तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है ये जो मुसीबत है ये तुमने खुद मोल लिये अगर तुम रुई से शादी कर लेते तो ये दिन ही नहीं आता अब कहा पिछली बातों को लेकर बैट गए अब ही तो हमें ये सोचना है कि हम तहा की हेल्प कैसे कर सकते है । सोचना क्या है? भई मेरा जो कुछ भी है सब तहा का है लेकिन इससे पहले हमें एक काम करना होगा क्या? तुम्हें अपनी बीवी को तलाख देना होगा लेकिन जब तक तुम उसे तलाख नहीं देते हम कोई आगे का स्टेप नहीं उठा सकते हैं एक औरत जिसे अपने शोहर से जादा दौलत प्यारी है उसका जिन्दगी में ना होना ही बेतर है हाम अब ठीक कह रहे हैं लेकिन अगर वो तलाख के लिए राजी ना हुई तो राजी तो उसे होना ही पड़ेगा अगर नहीं हुई तो हमारे पास रास्ते हैं मुझे उसने अपने जान में इस तरह फसा है कि मुझे आज तक उसका मकसद नहीं पदा चला तहा औरत को पहचानना बहुत ही मुश्किल है वो अपनी पर उतराए तो कुछ भी कर सकती है और एक बात और तुम्हें जब पता चली चुका है कि तुम बशीरा के बेटे हो तो तुम बशीरा का साथ दो ताकि चौदरी खांदान की असलियत दुनिया के सामने आ जाए कैसा करना ठीक होगा इसमें सोचने की क्या बात है ठीक है जैसा आप कहता है आपके चकर में अच्छा पस गया हूँ मैं और आपके ये कुछ करने लिए मैं कितनी दोंसे लोकाप में सर रहा हूँ अरे मैं करी इसे बात किया है क्या उसने फोन नहीं किया तुम्हें अरे वो तो धूके बास है मैं उसको फोन किया था उसने कहा कि मैं निगार को हासिल करना चाहते हो ना तो सारी दुनिया के सामने उसकी और अपनी हाकिकत बता दो अरे मौतरमा ऐसा नहीं कर सकते हैं वो इसलिए कि जो मेरे हाथ पैसी लगने वाले हैं वो मेरे हासरी कर जाएंगे बस उससे भी ज्यादा मिलेगा हां चाहतरी खांदान को अपनी इज़त से बढ़कर और कोई चीज नहीं है वो अपनी इज़त बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं कोई भी केमत अदा कर सकते हैं अरे अच्छा मौका है तुम फाइदा उठालो कर पैसा बीवी बच्चा सब कु रहा है हाँ निगार अपनी असलियत चुपाने के लिए तुम्हें मरवा भी सकती है पहले दुनिया के सामने तुम दोरों की हकिकत बता दो फिर मैं तुम्हें यहां करवाओंगी देखो अब थोड़ी तेर में वो मीडिया वले आये चाहेंगे तुम सारी बाते उनको सब में अशकी जां देना ठीकि चलती हूँ खुदाहाफिस किया खुदाहा ठाहा अब परिशान हो कर क्या फायदा पीछे किस पारे में ऊचिने से अच्छा ये के तुम आगे की जिंद़िक वारे में सोचने का टिया फाइग साज्वे मुझे तासा लगता है जिसे मेरी तकदीर और मेरी खुशिया नदी के दो किनारों की तरह है जो कभी नहीं मिल सकता है ऐसी बात नहीं है ताहा जो लोग हातों की लखीरों पर चलते हैं वो अकसर उंगलियों के भवर में उलच कर रह जाते हैं इंसान अपनी तकदीर खुद लिखता है और जूबी से शादी करने का फैसला तुम्हारा अपना था हाँ रोई मुझे आज भी इस बात का अफसोस नहीं है कि मैंने जूबी से शादी क्यों की तो तुम जूबी से शादी करके खुश हो हाँ रोई हमारे बीच ऐसी कोई बात नहीं होई जिसकी वज़े से मुझे पश्तावा हो तो खेतू सिर्फ एक बात का कि मेरी बीवी होते वे उसने मेरे बारे में कभी नहीं सोचा घर वालों के बारे में सोचती रही अगर क्यों? क्या एक शोहर की एमित नहीं होती? ताहर तुम वो बात कर रहे हो जो तुम जानते हो अगर तुम वो बात जान जाओ जो तुम्हें नहीं बता तो तो शायद तुम्हें जूबी से नफरत हो जाएगी कौन सी बात? वो तुम्हें तुम्हें नहीं बता सकती वो तुम्हें अबू ही बताएंगे तुम्हारा अबू सुभी के बारे में क्या जानता है बहुत कुछ जो शायद सुनकर तुम यकीन भी ना करो फिर भी यही काऊंगी कि साथ सुनने की हिम्मत रखना और एक बार अबू से मिल लो पर ना पूरी जिन्दगी अंधेरे में ही भटकते रहोगे ठीक है रूई को मैंने मना किया था फिर भी उसने तुमसे ये बात कह डाली शायद उसे मुझसे हमदर्दी है हमदर्दी नहीं प्यार है महबत करती है वो तुमसे है तुम्हें ये बात अजीब लग रही होगी कि एक बाप होते हुए मैं अपनी बेटी के बारे में ये सब इतने खुले तोर पर कैसे कह पा रहा हूँ मदर्द मैं एक प्रैक्टिकल बाप हूँ मैंने अपनी बेटी को अच्छाई बुराई दोनों बताए उसको बताया कि ये रास्ता गलत है बेटा ये रास्ता सही है लेकिन मैंने उसे कभी ये नहीं बताया कि तुम्हें इस रास्ते पर चलना है और इस रास्ते पर नहीं चलना उसके सारे फैसले उसने खुद ही किये और मुझे एक एक बात बताई सिर्फ एक बात के उसने मुझे ये बताया कि तुमने शादी से इंकार नहीं किया था बलके वो तुमसे शादी नहीं करना चाहती थी और ये उसने इसलिए किया कि कहीं मैं कोई गलत कदम ना उठा लू यह तो उसने मुझे बताया था लेकिन उसने मुझे से ये राज चुपा लिया और जब मुझे इस बात का पता चला तो मैंने इंतकाम का इरादा बना लिया उसके बाद तुमारे घर के हर एक फर्द पर मेरी नजर थी तुम्हारा बिजनिस तुम्हारा घर तुम्हारे दोस्ट तुम्हारे दुश्मन सब का पता लगा लिया मैंने इस वाइल में तुम्हारे बिजनिस की तुमाम डीटेल्स है अगर मैं चाहूँ तो एक दिन में सिर्फ एक दिन में तुम्हारे पूरे घर को बर्बाद कर सकता हूँ और मैं ऐसा कर भी देता लेकिन तुमने मुझे से हाथ मिला लिया खरब अब ये सब ये सब तुम्हारा है तुम्हारी प्रॉपटी तुम्हारा इंवेस्टमेंट तुम्हें चौधरी से छीनना है क्योंकि उसे इस बात का एहसास होना चाहिए कि उसने तुम्हारे साथ गलत परताओ किया इस बात का एहसास तो अन्य होना ही चाहिए उस इंसान ने मेरी बेह में को मुझसे अलग कर दिया मेरी अम्मी और मेरे पीछ गलत फह्मी पैदा कर दिया मेरे अबू को लापता करवा दिया मेरी जिंदगी को हिस्सों में तक्सीम कर दिया अब तो ना मैं जी सकता हूँ और ना ही मर सकता हूँ अब तो सिर्फ तुम्हें जीना है इन्तिकाम के लिए अपनी जिंदगी के लिए रूई की खुशी के लिए हाँ वेटा रूई मेरी जिंदगी है मेरी हर खुशी है मेरा सब कुछ ले लो मगर मेरी रूई को खुशी हां दे दो और मैं जानता हूँ के उसकी सबसे बड़ी खुशी तुम हो मुझे शर्मनता मत कीजिए अब्बू जब अब्बू कही दिया है तो मेरी एक बात मानोगे अब हुकम कीजिए रूई से शादी कर लो लेकिन जूबी को तलाख दे दो उसने मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया किस गलती पर तलाख दो उसकी सबसे बड़ी गलती यह है कि उसने तुम से शादी की थी क्योंकि वो शादी दरसल एक दिखावा था खेल था एक यह आप क्या कह रहे है मेरे पास सबूत भी है और गवावी जूबी को लगता है कि उसके बाप का गतल अलियावर जंग ने किया था जो अलियावर जंग का पार्टनर था इसलिए वो समझती है कि तुमारी प्रॉपर्टी में आदा हिस्सा दरसल उसका है इसी इंतिकाम को अंजाम देने के लिए जूबी बहू बनकर तुमारे घर में दाखिल हुई और इसको करने के लिए उसने कितने पापड़ बेले कितने जुर्म किये उस सब का कच्चा चिठा इस फाइल में दर्चे है एक बार फाइल पढ़ लो पूरी कहानी समझ जाओगे एक बार फाइल में दर्चे है एक बार ऑयघ जा गल कर दो हमें दिलétais प्ता खंतो प्ता तूर्म कितने तूँ tव भब भब प्तान तहाँ बेटे, अगर आप वाकई मेरी राय लेना चाहते हैं, तो मैं यही राय दूँगा कि रिष्टे बनने में तो वक्त लगता है, लेकिन इसके टूपने में नहीं, और एहनियत वक्त की होती है, एक लम्हे कि नहीं, मैं आपकी राय लेने नहीं आएं, अकिल साथ, मैं सिफ इतना कहना चाहता हूँ कि मैं जबाद को तलाक देना चाहता हूँ, आप मेरी मदद कर सकते हैं या नहीं, मैं इसमें तुमारी क्या मदद कर सकता हूँ, हमें अपनी ड्यूटी पूरी कर दूँँ हूँ, कि मैं एक वकील हूँ, और तुमारी फैमली से पुराना रिश्टा है मेरा, पर अगर तुम काजी साब की मदद लोग तो, ज्यादा असानी होगी तुम्हें, कैसी बादा कर जबता कोई जाहिल लड़की नहीं है, कि मेरे तीम बार तलाक कहने पर वो चिप बैठेगी, वो सब्रूर कानूं का दरवजा खटखटाएगी, मैं जा दूँगे से पहले वो कानूं का अप्रोच करें, मैं कानूं का अप्रोच करें, चलो ठीक है लेकिन, क्या मैं जान सकत जब करीब पहुचा, देखा मेरा घर चल रहा था, खुशी की लालच में हम को घले लगा लिया, नहीं तुम्हारी बातों का मतलब नहीं समझे, उसने किसी मकसद के खात्र मुच से शादी की, वो मकसद मैं जान सकता हूं, वो अपने बाप के खून का बदला रेना चाहती ह इतने यकीन के साथ तुम ये बात कैसे कह सकतो बिटा, अबरार साथ ने मेरी आँके खुल दे, सिर्फ उनकी बाते सुनकर तुमने ये फैसला ले लिया कि क्या सही है और क्या घलत है, सिर्फ उनने कहा नहीं, सुबूत के दौर पनाने मुझे फाइल दिखाई, जिससे बीमारी का बहाना बना कर पाट टालती रही है, तहाँ बेटे, मैं सब मामलाब समझ किया, हम देती हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, हम आजी डिवोस केस फाइल कर देते हैं, मुझे आप सही है उमीरती है, अभी, आज का न्यूस्पेपर पड़ है, क्या मी, निगार कही की नहीं रही, अल्या ने उसे ऐसी सजा दी, कि वो कहीं भी मुझे खाने के लायत नहीं रही, अमी, उसका इंसा वैसा ही होता है, मेरा घर भी खेर कर रख दिया उस औरत ने, ये तो अच्छा हुआ, कि तुम मेरी जिंदेगी में आ गए, वरना उस औरत ने तो मेरी बना कर रख दिया था, आपकी नेकी पर अल्ला को भी तरस आ गया होगा, इसलिए उसने मुझे भेजा, अभीर, अब हमें हमारे बीच की गलत तेमियों को दूर कर देनी चाहिए, उन्होंने अपने फाइदे के लिए हमें यूज किया, तकि हम आपस में लड़ते रहें, औ अने तो इस बात का ख्याल भी नहीं होगा, कि वो अपने ही जाल में खुद ही फच जाएंगे, अब तो निगार सभी तरह से हार चुकी है, इधर इज़्जत कही, उधर बेटा, अब वो ये घर में क्या मुझे लेकर जियेगी, ये घर तो उसे छोड़ना ही होगा, अबीर, अब ये घर और बिजनस हमें ही संभालना है, तुम्हारे अब्बु ने बहुत मेहनत से ये सब कुछ बनाया है, और मैं नहीं चाहती, कि मेरे जीते जी, उनकी बरसों की मेहनत बरबाद हो जाएं, अबीर, आप मुझे पर भड़ोसा रखिए, ये घर सिर्फ अब्बु और आपका ही नहीं, ये मेरा भी ख्वाब है, मैं इसे कभी बिखेने नहीं दूँगी, मैंने इसके लिए क्या-क्या नहीं किया है, कितना लड़ी हूँ, सिर्फ मैं ही जानती हूँ, अबीर, तुमने हारिस को अपने आप में इस तरह से जिन्दा रखा है, कि हमें महसूस ही नहीं हुआ, कि हमें छोड़ कर जा चुका है, मैं बहुत जजबाती हो रही हूँ अभीर, लेकिन तुम्हें है ना बेटा, आगे का सुचना है, तुमने मुझे से वादा किया था ना, हाँ, क्या दे, अब तुस्रे रही चीज़ देखनी है, दुश्मन की बर्बादी का तमाशा, कि अबिस्व देखनी का तम्हें है, लाँ प्यूज़ दुमने प्लेटार थल्यूज़ गिस, देखनी है, बादाएनी का व्लेटार्टार्टार्टार्टार्रा है, ऑने कूछ जब एक रे दुमने खरना है, झाल झाल